अस्सलाम वालेकुम my dear friends आज हम करेंगे possessive adjectives. Possessive adjective is a word that modifies a noun to show ownership or possession. ये मलकियत को ज़ाहिर करता है। ये वो सिफ़ाती अल्फाज हैं जो बताते हैं कि कोई चीज़ किसकी मलकियत है। ये मेरी है, तुम्हारी है। इनको आए कुछ मिसालों से समझते हैं। जैसे this is my book, ये मेरी किताब है। It belongs to me, I say my book, क्योंकि ये मेरे से, मेरी मलकियत है, मेरी से ताल्लुक़ रखती है, इसलिए मैं कहूँगी my book. ठीक है, आप मेरे साथ इसको रिपीट करें। Say with me my book. जो भी आपकी अपनी चीज़ है वो आप my book, my sweater, my clothes, my car, बहुत सारी आप एग्जांपल्स कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी एग्जांपल है this is your pen. ये मेरे आपके किसी दोस्त का पेन है, मेरा नहीं है, तुम्हारा पेन है। This is your pen. When something belongs to you we say your, so your pen. कोई भी चीज़ जो तुम्हारी हो, किसी दूसरे की हो, तो हम उसे your pen कहेंगे। अब आप इसको मेरे साथ रिपीट करें। Can you say that with me, your pen. तो यहाँ पे योर जो है वो possessive ऑब्जेक्टिव एडजेक्टिव है। This is his hat. अब देखें ये एक लड़का है, उसका हैट है, तो हम कहेंगे ये उसका हैट है। आपको पता है कि हिज जो प्रोनाउन है वो लड़के के लिए इस्तेमाल होता है, मेल जेंडर के लिए। तो this is his hat, ये उसका हैट है। It belongs to a boy, so we say this है his hat. ये एक लड़के की मलकियत है, उसने पहना हुआ है, तो हम कहेंगे उस his hat, उसका हैट है। अब ये देखें एक लड़की है जिसने एक टॉय पकड़ा हुआ है, तो इसमें हम क्या कहेंगे, this is her toy, क्योंकि लड़कियों के लिए हर यूज होता है, ये उस लड़की का खिलौना है। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं ये एक फैमिली है, इनके आगे ये पेट है इनका डॉग, तो इसलिए हम जो है कहेंगे ये फैमिली कह रही है this is our pet, ये हमारा पेट है, ये हमारा पालतू कुत्ता है। It belongs to all of us, ये हम सबसे ताल्लुक रखता है। अब आप अगली तस्वीर में देखें, ये बहुत सारे बच्चे हैं जो फुटबॉल खेल रहे हैं, ठीक है, तो इनको हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे this is their ball, ये उनका बॉल है। तो अब आप एक दोबारा से आप अपनी प्रैक्टिस करें। ये क्या है? ये इस बच्ची के हाथ में क्या है? ये क्या कहेगी? शाबाश, very good. This is my book, this is my book. और ये क्या है? किसी और बच्चे का पेन है तो हम इसको क्या कहेंगे? शाबाश, this is your pen. और ये क्या नजर आ रहा है? इस लड़के का हैट है, तो ये क्या कहेगा? This is his hat, ये उसका हैट है। और ये आपको क्या नजर आ रहा है? एक बच्ची के हाथ में टॉय नजर आ रहा है, तो आप क्या कहेंगे? This is her toy, this is her toy, ये उसका खिलौना है। और ये क्या है? अभी हमने क्या पढ़ा था? This is our pet. और ये क्या है? बच्चे क्या खेल रहे हैं? फुटबॉल खेल रहे हैं, तो हम कहेंगे this is their ball. तो हमने आज सीखा कि possessive adjectives वो अल्फाज होते हैं जो नाउन से पहले आते हैं और मलकियत को जाहिर करते हैं। My, your, his, her, its, our और देयर। दूसरा रूल ये है कि possessive adjectives occur before a noun, ये हमेशा नाउन से पहले आते हैं। जैसे हमने देखा this is my book, our pet, तो जो नाउन है उससे पहले इस्तेमाल होते हैं। तीसरा जो रूल है वो ये है कि possessive adjectives have no singular और प्लूरल, ये बस खुद से ही ऐसे हैं जो इनका कोई वाहिद जमा नहीं होता। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।